मसकर दोस्तों फिल्मियों और ट्योटिप चल्ल में आपका स्वागत है अगर आप भी बॉलिवूट की सिटीज लव स्टोरी मूवी देखकर बोरू चुके हैं या अपने लॉगडोन में बहुत सारे एक्सान थ्रिलर, होरर, सस्पेंड ऐसे जुनर की बहुत सारी मूवी और और आपका दिमांग भर चुका है और कोई हल्के फुल की अच्छी लव स्टोरी वाली वेप स्रीज देखना चाहते हैं तो रॉंग नंबर आपके लिए बहुत अच्छा उप्शन हो सकता है यहां RBCJ मेडिया की YouTube चनल पर फ्री में उपलब्द है यह एक मेनी स्रीज है जो 2019 में इसका पहला सी जनाया था और अभी हाले में इसका सीजन 2 आया है बात करते हैं इसकी कहानी की इसकी कहानी में 5 किरदार दिखाये गये हैं जिसमें खुसी, रूची, सुकला, करण और रज़त नाम के 5 किरदार हैं खुसी और रूची की बहुत अच्छी दोस्ती है वैस उसका वर्टसप नंबर आप टेंप्ररली अनाववलबल बता रहा है। इस कहानी में मूरत तब आता है, जब करण सुकला से एक सिम कार्ट मंगाता है, और उसके एक्टिवेट करता है। जैसे ही वह WhatsApp नंबर चालू करता है, तो उस नंबर उसे बहुंँ सारे मेसेज आना चालू हो जाते हैं, और खुशी की DP देखने के बाद, और उसके बहुंँ सारी मोसन मेसेज पढ़ने के बाद, करन को रूची से एक तरफा इसक हो जाता है, उसके बाद कहानी आगे क्या मोल लेती है, क्या एक तरफा प्यार, दो तरफा हो पायागा, या रजे दुपी काटा इस प्यार के आड़े आएगा, इस कहानी कुछ जानने के लिए आपको पूरी वेब स्रीज देखनी होगी, अगर बात कुरू पॉजिटिव पॉइंट्स की या बहुत प्रेस कांटेंट वेब स्रीज है, जो आपको सायदे किसी वेब स्रीज में देखने को मिलेगी, दूसरा प्लस पॉइंट है इसका फ्यूमर, इसमें बहुत अच्य पंचेस है, डाक फ्यूमर है, और इस्पेसली सुकला के जो इंटेलिजन, इंटेलिजन फनी लाइन्स है, वो आपको सच में इसमें गुदगुञाने पर मजबूर कर देंगे, और आप सुकला के करेक्टर से प्यार करने को मजबूर हो जाएंगे, तिसरा इसका प्लस पॉइंट है, इसमें दोस्ती वाला इंगा भी बहुत अच्छे इस दिखाया हुआ है, इसमें सुकला और करन की दोस्ती बहुत बीड़ते हैं और कभी एक दूसरे के लिए कुछ भी करने को त्यार हो जाते हैं चौता इसका बैगरण मुझे बहुत अच्छा है और डायेक्शन बहुत अच्छा है ओवराल ही एक बहुत अच्छी स्रीज है वेल रिटर्न, वेल डारेक्टेड और वेल एग्जेक्वेटेड वेब स्रीज है जिसे आपको मिस नहीं करना चाहिए मैं इस वेब स्रीज को दूँगा 10 में से 8 स्टार आपके सोचते हैं इस वेप स्रीज के बारे में मुझे कमेंट करिए और मेरी चनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना भूले तब तक के लिए धान्यावाद